सावन का पहला जलाभिषेक कब होगा? सृष्टि के आधार निराकार निर्विकार परब्रह्मा भगवान शिव को सावन मास सबसे प्रिय है। इस मास में भक्त भगवान भोले भंडारी को हर तरह से प्रसन्न करने की कोशिश करते हैं। पंचांग के अनुसार इस बार सावन का महीना 14 जुलाई 2022 गुरुवार से शुरू होकर 12 अगस्त 2022 शुक्रवार को खत्म हो रहा है। सावन मास से ही व्रत और पर्वों की शुरुआत भी हो जाती है। भगवान शिव का प्रिय मास सावन इस साल 2022 में 14 जुलाई से शुरू हो रहा है। इस महीने में जो भी भक्त सच्चे मन और पूरी श्रद्धा के साथ भगवान शिव की आराधना करता है, उसकी सभी मनोकामनाएँ पूरी होती है। सावन में भगवान शिव पृथ्वी पर अपने भक्तों के बीच निवास करते हैं और उनकी समस्त कामनाओं की पूर्ति करते हैं। सावन मास में सोमवार का महत्व और भी अधिक बढ़ जाता है। इस महीने में शिव भक्त सावन सोमवार का व्रत करते हैं। सावन मास और सोमवार की तिथियाँ देश के उत्तरी और दक्षिणी मध्य भागों में अलग अलग है। पंचांग के अनुसार सावन का महीना जुलाई अगस्त के बीच आता है और हिंदू पंचांग के अनुसार आषाढ़ मास की गुरु पूर्णिमा के अगले दिन से सावन महीने की शुरुआत होती है। इस साल सावन का महीना 14 जुलाई से शुरू हो रहा है और इसका समापन 12 अगस्त 2022 को होगा। सावन मास में कितने सोमवार? इस बार सावन मास में चार सोमवार पड़ रहे हैं। सावन महीना 2022 14 जुलाई 2022 से 12 अगस्त 2022 तक रहेगा। इस बार श्रावण और विषकुंभ और प्रीति के योग में सावन के पवित्र मास की शुरुआत हो रही है। चंद्रमा मकर राशि पर संचार करेगा, इसीलिए इस बार सावन मास में सच्चे मन से की गई भक्ति का पूरा फल मिलेगा और स्थायी रूप से शिव की कृपा बनी रहेगी। पहला सोमवार 18 जुलाई, दूसरा सोमवार 25 जुलाई, तीसरा सोमवार 1 अगस्त, चौथा सोमवार 8 अगस्त, शुक्रवार 12 अगस्त श्रावण मास का अंतिम दिन। सावन का महत्व। पौराणिक मान्यता कथा के अनुसार देवी सती ने हर जन्म में भगवान शिव को पति रूप में पाने का प्रण लिया था। उन्होंने पिता के विरुद्ध जाकर भगवान शिव से विवाह किया, लेकिन पिता द्वारा शिव के अपमान के कारण उन्होंने अपना शरीर त्याग दिया। शरीर का त्याग करने के बाद माता सती ने हिमालय और मैना की पुत्री पार्वती के रूप में जन्म लिया। इस जन्म में उन्होंने भगवान शिव को पति रूप में पाने के लिए सावन माह में निराहार रहते हुए कठिन व्रत किया और भगवान शिव की अर्धांगिनी बनी। भगवान शिव की कृपा पाने के लिए इस महीने में सोलह सोमवार, प्रदोष और सोमवार के व्रत आरंभ किए जाते हैं। सावन में हर सोमवार को तमाम शिव मंदिरों में भक्तों की भीड़ उमड़ती है और भगवान शिव की विशेष पूजा अर्चना की जाती है। लेकिन इस बार कोरोना के कारण मंदिरों में भक्तों की कमी रहेगी। इस पवित्र मास में रुद्राभिषेक, शिव सहस्त्र नाम का पाठ करने से भगवान शिव की कृपा बनी रहती है और कुंवारी कन्याओं को अच्छे जीवन साथी मिलते हैं।
इसी मास में समुद्र मंथन से निकले विष को प्रभु शिव ने पान किया था और नीलकंठ कहलाए। इस मास में शिव को जल से रुद्राभिषेक करके प्रसन्न किया जा सकता है। बेलूपत्र, दूध, धतूरा और अक्षत फूल से व्रत पूजा कर शिव की कृपा पाई जा सकती है। सावन से ही शुरू करें ये व्रत। भगवान शिव की कृपा पाने के लिए इस पवित्र मास से ही प्रदोष, सावन का सोमवार और सोलह सोमवार के व्रत का आरंभ किया जा सकता है। सावन के पूरे माह सुबह सूर्योदय से पहले उठकर स्नान करें, पूजा स्थल को स्वच्छ कर वेदी स्थापित करें, शिव मंदिर में जाकर भगवान शिवलिंग को दूध चढ़ाएं, फिर पूरी श्रद्धा के साथ महादेव के व्रत का संकल्प ले। दिन में दो बार सुबह और शाम भगवान शिव की प्रार्थना करें। पूजा के लिए तिल के तेल का दिया जलाएं और भगवान शिव को पुष्प अर्पण करें। मंत्रोच्चार सहित शिव की सुपारी, पंचअमृत, नारियल एवं बेल की पत्तियां चढ़ाएं। व्रत के दौरान savan vrat katha का पाठ अवश्य करें। पूजा समाप्त होते ही प्रसाद का वितरण करें। संध्या काल में पूजा समाप्ति के बाद व्रत खोलें और सामान्य भोजन करें। पूरे माह में ओम नमः शिवाय का जाप करें। savan मास शिव जी को समर्पित है। कहते हैं कि यदि कोई भक्त सावन महीने में सच्चे मन और पूरी श्रद्धा के साथ महादेव का व्रत धारण करता है, उसे शिव का आशीर्वाद अवश्य प्राप्त होता है। विवाहित महिलाएं अपने वैवाहिक जीवन को सुखमय बनाने और अविवाहित महिलाएं अच्छे वर के लिए भी सावन। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।